अब दोस्तो गूड बॉर्णिंग वेल्कम बैक टु निव विलोग और आज मैं दिखाऊँगा हमारे गाउं के जो खेते जहां पर गुलाब की खेती होती है मिर्ची की खेती होती है और भी बहुत सारी के खेती होती है तो दोस्तों यहां पर यह जो पोदे लगवे हैं पीछे ट्रेन चल लिए और यहां पर गुलाब के पोदे लगवे हैं उनके गुलाब के फूल भी लग रहे हैं अभी पोदी छोटे हैं तो गुलाब के फूल कम लग रहे हैं जिस जैसे बड़े होंगे तो फूल ज्यादा लगेंगे इनके दोस्तों जो हम मार्केट से जो सब्जी खरीते हैं वो दो या तीन दिन पुरानी होती है या फिर एक दिन भी पुरानी होती है और यहां पर जो है फ्रेश सब्जी है जैसे यह मैंने मिर्ची तोड़ी है और इसके अंदर मैंने तूरह ही तोड़ी है और यहां पर है मिर्ची का पोदा इसमें में बहुत सारी मिर्ची लगी यह जैसे बारिश का मुसम अदर बारिश इस्टाड होती है जैसे बारिश इस्टाड होती है तो यह बहुत ज्यादा तीक हो जाती है ये मिर्ची वैसे इनका स्वाद तो डाला लग रहता है थो एक बारिश के अंदर तोड़ा स्वाद चेंज हो जाता है कि और अग्त अगुरुट कि लगुट कि लिए झाल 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 झाल